नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KarmVeer(ICS) में, जहां पर मैं मधु पूरी Indian Polity को M.C.Q वाइज कवर करा रही हूं। आज का लेक्चर नंबर 67 है जो कि बेस्ड है द फाइनेंस कमीशन पे। आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर Indian Polity आपके सिलेबस में है तो ये पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को कम से कम 3 से 4 बार जरूर देखें, जिससे कि जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जाएं और आप जब पॉलिटी के क्वेश्चन को सॉल्व करने बैठें तो आपके लिए काफ़ी ईजी हो और आप काफ़ी अच्छे से अटैम्प्ट कर पाएँ। क्योंकि पॉलिटी काफ़ी स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है और एग्जाम में इसके कम से कम 20 से 25 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, लेकिन उन क्वेश्चंस को 100% अटेम्प्ट करने के लिए ज़रूरी है कि आप सभी क्वेश्चंस का निरंतर अभ्यास करते रहें और क्वेश्चंस के निरंतर अभ्यास करने के लिए ये पॉलिटी की ये जो क्वेश्चंस की श्रृंखला है वो आप सभी के लिए बनाई जा रही है। तो इसी उम्मीद के साथ चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। Question number 1, the main function of finance commission is. वित्त आयोग का मुख्य कार्य है। आपके ऑप्शन हैं A, to determine the part of state in central taxes and to determine the principle of financial aid given by the centre to state. केंद्रीय करों में राज्यों का हिस्सा निर्धारित करना और केंद्र द्वारा राज्यों को दी जाने वाली वित्तीय सहायता के लिए सिद्धांतों का निर्धारण करना। B, financial control over state, राज्यों पर वित्तीय नियंत्रण। C, financial control over central, केंद्रों पर वित्तीय नियंत्रण। D, none of the above, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए। जो मेन फंक्शन होता है वो ये होता है कि to determine the part of state in central taxes and to determine the principle of financial aid given by the centre to state. Option A is the right answer. और जो फाइनेंस कमीशन होता है उसका आर्टिकल कौन सा होता है? 280। ये भी आप लोग याद रखिए, कई बार ये भी क्वेश्चंस में आ जाता है कि फाइनेंस कमीशन का आर्टिकल कौन सा है, तो ध्यान रखिएगा 280। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 2, the finance commission is primarily concern with recommending to the president about. वित्त आयोग मुख्य रूप से राष्ट्रपति को किस बारे में सिफारिश करने से संबंधित है? आपके ऑप्शन हैं A, the principle governing grant in aid to be given to the state, राज्य को दिए जाने वाले सहायता अनुदान को नियंत्रित करने वाला सिद्धांत। B, distributing the net proceeds of the taxes between the centre and the state, केंद्र और राज्यों के बीच करों की शुद्ध आय का वितरण। B, neither one nor B, neither A nor B, ना तो ए और ना ही B. D, both A and B, दोनों ए और बी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन दूसरे का?
आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है, फाइनेंस कमीशन जो होता है वो कंसर्न किस लिए होता है? प्रेसिडेंट को बेसिकली किस बारे में सिफारिश करता है? The principle governing grant in aid to be given to the state और distributing the net proceed of the taxes between the centre and the state. तो दोनों के दोनों ऑप्शन सही हैं, तो दूसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 3, with reference to the finance commission of India which of the following statements is correct? Bharat के वित्त आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आपके ऑप्शन से A, it encourages the inflow of foreign capital for infrastructure development, या बुनियादी ढांचे के विकास के लिए विदेशी पूंजी के प्रवाह को प्रोत्साहित करता है। B, it facilitate the proper distribution of finances among the public sector undertaking, यह सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के बीच वित्त के उचित वितरण की सुविधा प्रदान करता है। C, it ensures transparency in financial administration, यह वित्तीय प्रशासन में पारदर्शिता सुनिश्चित करता है। D, none of the statement A, B and C given above is are correct in the context. इस संदर्भ में ऊपर दिए गए कोई भी कथन ए बी सी सही नहीं है। तो आपको बताना है कि भारतीय वित्त आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो आपको सही कथन बताना है। देखिए जो इसमें बता रखा है, जो स्टेटमेंट्स हैं कि it encourages the inflow of foreign capital for infrastructure development, ये गलत है। दूसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि it facilitate the proper distribution of finance among the public sector undertaking, ये भी गलत है। ठीक है, it ensure transparency in financial administration, ये भी गलत है। तो ना ही ए सही है, ना ही बी सही है, ना ही डी सही है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। अब जैसे कि दो आर्टिकल 280 जो फाइनेंस कमीशन है उसने कौन-कौन सजेशन हैं वो इस प्रकार से हैं। पहला क्या है? डिस्ट्रीब्यूशन और receipt of federal taxes between the union and the state, पहला पॉइंट होगा। दूसरा क्या है? Under article 275 aid in the revenue of the state and any further topic about which the president will recommend to the commission in the interest of economy. फिर क्या है? The measure needed to augmented the consolidation fund of a state to supplement the resources of the panchayat and the municipality in the state on the basis of the recommendation made by the state finance commission. तो बेसिकली क्या ये फॉरेन कैपिटल पे जो इनफ्लो होता है उसको इनकरेज नहीं करता है। ठीक है, ये बेसिकली क्या होता है, जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है जो टैक्सेस का जो सेंटर और स्टेट के बीच में, उसके बीच इस जो फाइनेंस कमीशन है वो काम करता है। ठीक है, जो रिवेन्यू जनरेट होती हैं states के बीच में उसके लिए ये उत्तरदायी होता है कि उसको कहाँ से इनफ्लो किया जाए। तो ये चा-, जो स्टेटमेंट्स हैं ऊपर के तीनों ये गलत है और जो चौथा है वो इसका आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number four, which one of the following is not a function of finance commission in India? निम्नलिखित में से कौन सा भारत में वित्त आयोग का कार्य नहीं है? आपके ऑप्शन है A devolution of income tax, B devolution of excise duty, C award of grant in aid, D devolution of trade tax. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D devolution of trade tax. D is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number five, federal finance commission in India relates to. Bharat में संघीय वित्त आयोग किससे संबंधित है? आपके ऑप्शन हैं A finance among the state, B finances between state and the centre, C finances between the centre and local self governance, D none of these. तो पांचवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B finance between state and the centre. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number six, main agency to resolve the fiscal dispute between the centre and state is. केंद्र और राज्यों के बीच वित्तीय विवादों को सुलझाने वाली मुख्य एजेंसी है। आपके ऑप्शन हैं A supreme court, B law minister, C finance minister, D finance commission. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? हाँ, इसका आंसर होगा ऑप्शन ए सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, जो भी डिस्प्यूट होता है between the centre and the state, वो जो उसकी जो मेन एजेंसी होती है उसको रिजॉल्व करने के लिए वो सुप्रीम कोर्ट होती है। तो छठे क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number seven, who recommends the distribution of finance between union and the state? संघ और राज्यों के बीच वित्त वितरण की सिफारिश कौन करता है? आपके ऑप्शन है A ministry of finance, B finance commission, C reserve bank of India, D NABARD. तो सातवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फाइनेंस कमीशन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eight, consider the following statement and select the correct answer from the code given below. Assertion A, State Finance Commission is a constitutional body. Reason, Union Finance Commission cannot recommend financial assistance to panchayat. निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनाव करें। दावा ए, राज्य वित्त आयोग एक संवैधानिक निकाय है। कारण, केंद्रीय वित्त आयोग पंचायतों को वित्तीय सहायता की सिफारिश नहीं कर सकता। तो बताइए इसमें से आठवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? देखिए जो पहला असर्शन ए कह रहा है कि state finance commission is a constitutional body, ये बिल्कुल सही है कि आर्टिकल 243 में स्टेट फाइनेंस कमीशन के बारे में बताया गया है, तो ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। रीजन क्या कह रहा है कि union finance commission can not recommend financial assistant to panchayat, ये गलत है। ठीक है, तो इस तरीके से जो होगा A is true but R is false. Option C देखिए, A is true but R is false. Eighth question का आंसर होगा ऑप्शन सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number nine, who recommends to the governor the principle which should govern the distribution between the state and the panchayat of the net proceed of the taxes and fees leviable by the state which may be divided between them? कौन राज्यपाल को उन सिद्धांतों की सिफारिश करता है जो राज्य और पंचायतों के बीच राज्य द्वारा लगाए जाने वाले करों और शुल्क की शुद्ध आय के वितरण को नियंत्रित करते हैं जिन्हें उनके बीच विभाजित किया जा सकता है? आपके ऑप्शन हैं A chief minister, B finance minister of the state, C state finance commission, D जिला परिषद। तो इसका आंसर हो जाएगा option C state finance commission. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number ten, the provision regarding division of taxes between the union and the state, संघ और राज्यों के बीच करों के विभाजन से संबंधित प्रावधान है। आपके ऑप्शन से A can be suspended during financial emergency, वित्तीय आपातकाल के दौरान निलंबित किया जा सकता है। B can be suspended during national emergency, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निलंबित किया जा सकता है। C can not be suspended under any circumstances, किसी भी परिस्थिति में निलंबित नहीं किया जा सकता। D can be suspended only with the consent of a majority of the state legislature, केवल राज्य विधानमंडलों के बहुमत की सहमति से ही निलंबित किया जा सकता है। तो दसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option B can be suspended during national emergency, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान निलंबित किया जा सकता है। टेंथ क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eleven, who was the chairman of the twelfth finance commission? बारहवें वित्तीय आयोग के अध्यक्ष कौन थे? आपके ऑप्शन से A A M Khusro, B K C Pant, C Montek Singh, D C Rangarajan. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D C Rangarajan. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who was the chairman of the sixth sixteenth finance commission? सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? आपके ऑप्शन से A Indira Rajaraman, B C Rangarajan, C Vijay Kelkar, D उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि जो सो, जो सोलहवें फाइनेंस कमीशन है वो कौन है, चेयरमैन उसके कौन है? उसके अरविंद पनगरिया जो हैं वो सोलहवें फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन हैं। तो बारहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number thirteen, who among the following was the chairman of sixteen finance commission? निम्नलिखित में से कौन चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे? आपके ऑप्शन से A Shanta Kumar, B C Rangarajan, C Y V Reddy, D Arvind Panagariya. इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D Arvind Panagariya. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Who has been nominated as the chairman of the fifteenth finance commission? पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नामांकित किया गया था? आपके ऑप्शन से A N K Singh, B Shaktikanta Das, C Ashok Lavasa, D Ratan Watal. इसके आंसर क्या हो जाएंगे? Option A N K Singh. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 15, who of the following shall causes every recommendation made by the Finance Commission to be laid before each house of the Parliament? निम्नलिखित में से कौन वित्त आयोग द्वारा की गई प्रत्येक सिफारिश को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखवाएगा? आपके ऑप्शन से A the President of India, B the Speaker of Lok Sabha, C the Prime Minister of India, D the Union Finance Minister. पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option A the President of India. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Finance Commission is constituted after every, वित्त आयोग का गठन किसके बाद किया जाता है? आपके ऑप्शन से A 3 years, B 2 years, C 5 years, D 4 years. तो सोलहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 5 इयर्स। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 17, the Finance Commission is constituted for a period of, वित्त आयोग का गठन कितने समय के लिए किया जाता है? आपके ऑप्शन है A 4 years, B 5 years, C 7 years, D 10 years. इसके आंसर क्या हो जाएंगे? ऑप्शन बी 5 इयर्स। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 18, which one of the following statement about a state finance commission is true? राज्य वित्त आयोग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? आपके ऑप्शन हैं A it is an informal body, B it is a constitutional body, C it is an administrative body, D none of the above. अठारहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option B it is a constitutional body. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 19, the State Finance Commission is a, राज्य वित्त आयोग एक है। Option A legal body, B non statutory body, C constitutional body, D none of the above. उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 20, after the recommendation of the constitution how many finance commission have been constituted? संविधान के लागू होने के बाद कितने वित्त आयोग का गठन किया गया है? आपके ऑप्शन से A 10, B 8, C 9, D 15। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D 15।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 21, the finance commission consist of a chairman and, वित्त आयोग में एक अध्यक्ष होता है और आपके ऑप्शन से A 7 other member, B 5 other members, C 4 other members, D such other members as may be decided by the president from time to time. इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option C 4 other members. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 22, given below are two statement, one is labelled as assertion A and other as reason R. Assertion A, the president of India determines the qualification of the chairman and members of the finance commission. Reason R, chairman and members are appointed by the president of India. Select the correct answer using the code given below. नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन ए और दूसरे को कारण आर के रूप में लेबल किया गया है। अभिकथन ए, भारत के राष्ट्रपति वित्त आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की योग्यता निर्धारित करते हैं। कारण, अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर का चुनाव करें। तो 22वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, जो असर्शन ए कह रहा है कि the president of India determine the qualification of the chairman and member of the finance commission, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट नहीं। इसमें क्या कह रहा है कि the president of India determine the qualification of the chairman and member of the finance commission. तो क्वालिफिकेशन और ये जो क्या है कि जो द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया निर्धारित नहीं करते हैं इसके क्वालिफिकेशन, ठीक है, ये गलत स्टेटमेंट हो जाएगा। रीजन क्या करेगा, chairman and member are appointed by the president of India. हाँ, ये सही है कि जो चेयरमैन और मेंबर होते हैं इनका अपॉइंटमेंट जो है वो प्रेसिडेंट करता है। तो ए इज फॉल्स हो जाएगा बट आर इज ट्रू होगा, ठीक है, डी इसका ऑप्शन हो जाएगा, A is false but R is true. 22वें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 23, in the Indian fiscal federal system resources are allocated from the centre to the state. Which of the following is not a means of resources allocation at present? भारतीय राजकोषीय संघीय प्रणाली में केंद्र से राज्यों को संसाधन आवंटित किए जाते हैं। वर्तमान में निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन आवंटन का साधन नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A grant in aid, B centrally sponsored scheme, C transfer for plan implementation under Gadgil formula, D tax sharing. तो तेईसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option C transfer for plan implementation under Gadgil formula. C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number 24, the planning commission has been abolished by prime minister. प्रधानमंत्री द्वारा योजना आयोग को समाप्त कर दिया गया था, तो वो कौन से प्रधानमंत्री हैं? आपके ऑप्शन है A Narendra Modi, B Morarji Desai, C Atal Bihari Vajpayee, D I K Gujral. तो 24वें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नरेंद्र मोदी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 25, when was the planning commission established? योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? आपके ऑप्शन है A tenth March 1950, B fifteenth March 1950, C sixteenth March 1951, D twentieth March 1950। तो ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फिफ्टींथ मार्च 1950। पच्चीसवें क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन बी। तो इस तरीके के आज हमने सेट ऑफ 25 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। अगर आप सभी को ये सीरीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए KarmVeer ICS को। साथ ही साथ अपने फीडबैक को भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, जिससे कि हम और भी बेहतर और क्वालिटी लेक्चर्स आप सभी के लिए ला सकें। Thank you, thank you for watching.